साथियों, आज जब मैं आपके बीच आया हूँ, इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब, मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है, क्रोध से भरा हुआ है, मनिपूर की जो घटना सामने आई है, किसी भी सब्बे समाज के लिए, ये शर्मसार करने वाली घटना है, पधान मंत्री को दो महीने के बाद, ख्याल आया कि वहाँ पर कुकी क्राइप्स का जनोसाइड हो रहा है, पाप करने वाले, गुना करने वाले, कितने हैं, कौन हैं, वो अपनी जगापे है, लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही हैं, एक सो चालिस करोड देश वाच्चों को सर्मसार होना पड़ रहा है। पधान मंतरी इसलिए रियाक करें, मजबूरन रियाक करें, क्योंकि वीडियो पूरे दुनिया में वाइरल हो चुका है, कैसे महिलाओं को पुलिस कस्टडी से निकाल कर, उनकी कपड़े उतार कर, उनके बाप और भाई का खतल करके, खेत में लिजा कर एक 15 साल का लड़का 40 साला महिला का रेप करता है, पधान मंतरी अगर वीडियो नहीं नहीं करते हैं, दो महीने में 130 सर्चिस को जला दिया गया, 6000 हतियार को लूटा गया, 6000 गोलियों को लूटा गया, 5000 लोग डिस्पलेस हो चुके हैं, और देश के पधान मंतरी दो महीने के बाद अपनी मैं सभी मुख मंतरियों से आगर करता हूँ, कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें, खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं, गटना चाहे राजस्तान की हो, जटना चाहे चत्तिस गट की हो, गटना चा किसी भी की राज्य सरकार में, राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके, कानून व्यवस्ता का महत्माएं, नारी का सम्मान, और मैं देश वाज्यों को भी स्वाद दिल लाना चाहता हूँ, किसी भी गुनेकार को बख्षा नहीं जाएगा, कानून अपनी पूरी शक से एक के बाद एक कदम उठाएगा, मनिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है, इसको कभी माप ने किया जा सकता है। किस्वानों को, हिसाईों को, दलितों को टार्गेट किया जा रहा है, ये बीजेपी का मेजॉरिटेरिन प्रोजेक्ट का इस्सा है पुरे देश का, क्या गिरफतारी हुई है, दो महीने के बाद क्या देश करपधान मंत्री को नहीं मालुम था कि ये इतना घिनावना दे रहे हैं, कि 40-50,000 लोग बेघार हो गए, 130 चर्चिस के जला दिया गया, ये पूरा का पूरा इसलिए हो रहा है, क्योंकि मेजॉरिटी रेन इनका प्रोजेक्ट है, उसलिए चल रहा है पूरा है, बिल्कुल ये तो नौ साल में देख लीजिए, कितने वाकियात हुए है मुसल्मान, क्रिस्टिन दलिद के ओपर, टार्गेटेड वायलेंस होता है, और कौन बचाता है इनको, किसके बारे में कहा जाता है, कि इनको मारा जाए, इनको भगाया जाए, इनके महिलाओं को रेप किया जाए, कि सुप्रेम कोट ने इन तमाम बातों का नहीं नोट नही के लिए नहीं कहा, चाहे माराश्ट्रा हो, धरम संसद हो, या फिर आप देख रहे हैं यहाँ पर मनीपूर में, आपकी सरकार है, वहाँ का मुख्यम मंत्री के फेस्बुक पोस्ट कभी उठाकर पढ़िये, क्या लिखता है, क्या जबान में कहता है, वो तो खुलम खुला क को नफरत करते हैं.